साथ्यों नवसकार बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल बे दोस्तों जनरल साइंस के इस सीरीज का यह हमारा तीसरा वीडियो है इसके पहले जो इस पे दो वीडियो जो अल्रेडी अपलोड कर चुका हूँ अगर आप उसे देखना चाहें तो इसका लिंक जो है आपको इसी व आप हमारे चैनल को जुरू सब्सक्राइब कर लिजे और साथ में जो है बेल आइकोन भी ओन कर लिजेगा तो चले दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों यह सभी important questions है तो आप इस वीडियो को पूरे ध्यान से और लास्ट तक जोरू देखें और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक जोरू करें तो चले दोस्तों देखते हैं इस वीडियो का पहला प्रस्ट पहला प्रस्ट है यूरिया अधिक्तम मात्रा में पाई जाती है दोस्तों दूस्तों दूध में नहीं पाई जाता है टाकसीन है दोस्तों एक जहरीला पदार्थ नेस्ट है एंजाइम की रचना होती है दोस्तो एंजाइम की रचना जो है अमीनो अमलस होती है फलो और सबजीओं में नहीं होता है दोस्तो फलो और सबजीओं में विटामिन डी जो है नहीं होता है मलेरिया का परजीवी है दोस्तो मादा एनोफलीज मच्छर नेस्ट कोश्चन है मानो सुत्र में उत्सर्जित होता है दोस्तो विटामिन सी काफी महत्पूर्ण कोश्चन है दोस्तो नेस्ट कोश्चन है दूध में उपस्तित प्रोटीन है दोस्तो कैसिन मेठा के हिर्दे में चेमबर यानी कच होते हैं दोस्तो तीन मेठक के हिर्दे में चेमबर यानि कच्छ होते हैं दोस्तो तीन नेस्ट कोश्चन है मानो सरीर का महत्पूर्ण गरंथी है दोस्तो पिट्यूट्री गरंथी काफी महत्पूर्ण कोश्चन है दोस्तो next question है मानो सरीर में प्रचूर मात्रा में पाया जाता है next question है कोसिका का अनुवांसिकी पदार्थ है दोस्तो DNA next question है अनुवांसिका के नियम का जन्दाता है दोस्तो Gregory Mendel काफी महत्तपूर कोसिका सब्द का निर्मार किया था दोस्तो Robert Brown ने कोशी का सब्द का निर्मार किया था दोस्तो राबट ब्राउन ने काफी महत्पूर्ण कोशन है दोस्तो नेक्स्ट है सबसे बड़ा फल तथा पूस्प है दोस्तो सबसे बड़ा फल और पूस्प की बात करें तो करमसा आर्केटिज तथा रेफलोसिया है सबसे बड़ा फल है दोस्टो आरकीड्स और सबसे बड़ा पूस्फ है दोस्तो रेफलोसिया काफी महत्पूर्ण कोश़्न है दोस्तो स्तंब कंद, धनकंद, सलकंद तथा प्रकंद का उधरन है दोस्तो आलू, बंडा, केशर, प्याज तथा अद्रक और हल्दी नेस्ट कोशन है अमरूद, अंगूर, शरीफा तथा टमाटर में खाई योग्या भाग है दोस्तो फल भीते अमरूद, अंगूर, शरीफा तथा टमाटर में खाई योग्या भाग है दोस्तो फल भीते नेस्ट कोशन है अद्रख तथा आलू में खाय ओग्या भाग है दोस्तो तना मानव सरीर में रखत की मातरा सरीर के भार का कितना परतिसत होता है कारबनेडो ग्रेफ़ाइड सरीर के सबसे छोटी अस्ती है स्टेफिस जो की कान की है नेस्ट कोच्चन है जीवन रक्षक हर्मोन को काता है दोस्तो एंड्रीनल हर्मोन नेस्ट कोच्चन है प्रकास संसलेशन अधिक होती है दोस्तो लाल रंग के प्रकास में परकास संसलेसन अधिक होती है दोस्तो लाल रंग के परकास में नेस्ट कोशन है आत्महत्या की थैलिक आलाता है दोस्तो लाइसो सोम नेस्ट कोशन है द्रवित पेट्रोलियम गैस है दोस्तो बिटेन तथा प्रोपेन गैस का मिस्रन काफी महत्तपून कोशन है दोस्तो नेस्ट कोशन है प्रोटीन की फैक्टरी का लाता है दोस्तो राइबोसों डियने और आरेने है दोस्तो निउकली कम नेस्ट कोशन है मानों शरीर का समान नेताफ है दोस्तो 98.6 डिगरी एफ या फिर 37 डिगरी सी या फिर 310 केल्विन होता ह निर्धारन होता है मनुषय में लिंग निरधारन होता है और नहीं स्थ रिके निर्फ कोशन न में मांस्पेसियों की संख्या होती है और इस तरी नामिल संसार का सबसे बड़ा पक्षी है दोस्तों सुतुर्मुर्ग संसार का सबसे बड़ा पक्षी है दोस्तो सुत्रमर नेश्ट कोशन है खोपड़ी में कूल अस्तियां होती है दोस्तो आठ काफी महत्रपूर्ण कोशन है दोस्तो नेश्ट कोशन है जीन के संसलेशन से संबंधित बेखती है दोस्तो हर गोबिंद खुराना नेश्ट कोशन है संसार का सबसे छोटा पुस्प है दोस्तो बुल्फिया संसार का सबसे छोटा पुस्प है दोस्तो बुल्फिया पूरुस जीन संगठन होता है दोस्तो एक सुआई काफी महत्पूर्ण कोशन है दोस्तो नेस्ट कोशन है परकास संसलेशन के लिए आवस्यक गैस है दोस्तों COT काफी महत्पूर्ण कोशन है दोस्तों नेस्ट कोशन है मधुमेह रोग होता है दोस्तों इंसुलीन की कमी से पौधो का मुख्य परकास संसलेशन यंग है दोस्तों पत्ती पौधो का मुख्य परकास संसलेशन यंग है दोस्तों पत्ती काफी महत्पूर्ण कोशन है दोस्तों नेस्ट है बंकराइटिस एक रोग है दोस्तों किरित्रिम हिर्दैका बंक्राइटिस एक रोग है दोस्तो क्रित्रे मिर्दे का काफी महत्पूल कोशन है दोस्तो नेस्ट कोशन है एक लड़का अपने पिता से क्रोमजोम पाता है दोस्तो 22 प्लस Y एक लड़का अपने पिता से क्रोमजोम पाता है दोस्तो 22 प्लस वाई गाफी महत पोड कोशन है दोस्तो इस वीडियो में बस इतना है दोस्तो I hope कि ये वीडियो पसंद आए होगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरू कर दे दोस्तो और ऐसे एंपोर्टन वीडियो जो है आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे आप बस वी लाइकन देपन, थैंक्स पर वाचिंग